Hey guys, welcome back, और आज हम दुबारा से continue करने वाले हैं एक brand new mobile series वैसे हैं आप लोगों को डाइनोसारस गेम तो काफी ज़्यादा पसंद है और आज हम लोग continue करने वाले Jurassic World जो की काफी ज़्यादा interesting game है और इसमें अपने को guys dino की dino से fight कराना होता है बाई काफी ज़्यादा मसा आएगा तो चलो चलते हैं ओके यहाँ पे अपने Jurassic World में एक dino आ रहा है देखते हैं वो कौनसा dino है मुझे नहीं पता अभी कौनसा है जैसी open होगा तब पता चलेगा बाई डोर खोलो ओके यहाँ पे डोर तो open हो चुका है अभी dino यहाँ पे से पहार नहीं निकला I think guys यह T-rex है definitely T-rex है मुझे T-rex ही लग रहा है तो यहाँ भी guys Trisotops and Majum का सौरस sorry यार T-rex नहीं है वो Majum का सौरस है उसका fight है the area project need you are swear girl has what it taken don't listen to the चलो यार अभी हम लोग fight में focus करते हैं let's go okay अपने trike ने पहला hit मारा so Majum का सौरस को इतना damage नहीं गया अभी यह दो hit मारेगा मैं तो गया फिर एक hit मारा मुझे नहीं लगता है हम लोग इस fight को continue कर पाएंगे तो मुझे लगता है मुझे जो यह ना अपने Jurassic World में जाना पड़ेगा अपने trike को थोड़ा सा evolve करके फिर हम लोग battle में आएंगे चला फिर भी हम लोग try करते हैं एक hit देंगे और एक हम लोग जो इना block करेंगे भाई damage तो ना के बराबर जा रहा है इसको भाई अप तो में गया 101% दो hit मारा तो जी आप मुझे पता था इस fight को अभी हम लोग continue नहीं कर पाएंगे और मुझे जो यह ना जाना पड़ेगा अपने Jurassic World में इसको वाँ पे हम लोग evolve के रहे करके फिर हम लोग आएंगे ओके गाईस हम लोग अपने head office पहुँच चुके है तो चलो अभी अपन लोग अपने trisod option में work करते है I know of training technique that might able to help us in the arena ओके लेस्गो करते हैं भाई अभी हमें इसे train करना है first let's pay your dinosaur a visit let's go करता है तो चलो यार अभी हम लोग चलते है and photowards इसको evolve करने का try करेंगे तो हमें इनको beef up करना है तो जितने भी हमारे पास food है हम लोग इनको photowards से beef up करते है and कम से कम 10 level करना पड़ेगा मेंको इसको तो let's go यार photowards हम लोग जो है न इनको खाना खिलाते है let's go ओके यहां पी यह 10 level को तो हुआ and अपने पास already एक 10 level का है तो अभी अपने लोग इनको evolve करते है और evolve करने से अपने को जो है न इनकी strength, abilities, fighting skills जो है वो improve होती है तो समझ सकते हैं हम लोग इनको evolve कर करके काफी खतरना डाइनो बना सकते हैं भाई मैं तो काफी ज़्यादा excited हूँ तो चलो यार फटावर्स हम लोग जो है न करते हैं इसको evolve evolve करने में लग बग थोड़ से time लगेगा वैसे जैसे हम लोग high high evolution करेंगे तो भाई इसमें काफी ज़्यादा time लगने वाला है तो चलो evolve हो चुक है level 11 में इसको अभी हम लोग place करेंगे और साथ के साथ देखते हैं अकर level up करना होगा तो अभी कर लेंगे नए तो यार फिर हम लोग बाद में करेंगे तो अभी लगता है हम लोग लग बग battle के रेड़ी हो चुक है अब हम लोग दुबार से आचुक है यहाँ पर ट्राइस टॉप्स एंड मर्जूंका सोरस की fight ले तो भाई इस बारी हम लोग fight दिमाग से करेंगे ठीक है भाई यह मजाग उड़ा रहा है यह बुड़ा अपना बताते हैं इसको हम मजाग से नहीं हम fight से जवाब देंगे तो चलो सबसे मिले तो गाईस यहाँ पर वो attack करेगा भाई मैंने एक block किया उसने दो attack किया अभी मेरे पास लगबग तीन attacks हैं तो हम लोग तीनो attacks मार दें तो ठीक है गाईस मैंने यहाँ पर तीनो नहीं दो attack में लुड़क जाए गए है तीनो मार दिये ले भाई निकल यहाँ पर से तो भाई यह अपने को छोटा समझ रहा था देखा अपने evolution giveaway trash adoption में क्या ही गजब मारा what a surprise can you teach an old beast a new track yeah you know a fair I know you would do it name Owen Grady by the way you are gonna पता नहीं guys जो भी होगा यहाँ पर मैं को एक egg मिला जो की मजूंका सौरोस का था उसको मैं फटावट से hatch करता हूँ hatch करने में लग बग दो मिनिट लगेंगे तो इसको हम लोग ने fast forward करा अब अभी अपने को मजूंका सौरोस मिल चुका है अब पटावट से इसको हम लोग यहाँ पर करते हैं place तो कर दे place let's go तो यहाँ पे हम लोग ने उसको place कर दिया है और मुझे definitely इसको level up भी करना पड़ेगा कम से कम 10 level हो चाहे तो मजा जाएगा तो अभी मेरे को level up करने के लिए food production भी increase करना होगा तो चलो guys मैं food production unit जो है उसको activate करता हूँ and finally यहाँ पे वो food वगेरा process करने लगे and अपने को जोए न लगबग एक hour के लिए activate करना है उसको तो मैंको यहाँ पे AIU unit foundation new expansion and मैंको alunqua मिला है alunqua को hedge करें तो देखते है guys अभी हम लोग hedge करेंगे बढ़ यहाँ पे मैंको कुछ food मिला DNAs मिले वो मिले यह तो alunqua नहीं है ट्रोपगेंडस है ओके the tropicalness is available on the market तो चलो यार फटावर से check out करते हैं and इसको हम लोग hedge करेंगे ओके यहाँ पे hedge होने में लगबग इसको पांच मिनट लगेंगे तो हम लोग speed up करते हैं लगबग 3 dollars में and उसके बाद हम लोग इसको fataxajon प्लेस कर लेंगे तो okay guys इसको कहाँ पे प्लेस करें वो और तो जगा दिख नहीं रहा है तो ऐसे करते हम लोग इसको यहीं पे प्लेस करते हैं ठीक है प्लेस हो गया outstanding now that you got the hang up of thing you are on your own I am sure you your path will cross someday good luck ठीक है भाई well wishes दिया वो अपने को यहाँ पे mystery क्या है photographer से check out करते है mystery में अपने को क्या मिला food मिले dna's मिले coins मिले and trials to tops तो यार इसको जो है ना मैं series continue करूँगा तो definitely इसको जो है मैं अपने google play से connect कर लेता हूँ google play से connect करना ही पड़ेगा guys मैं को इसको तो मैंने जैसे यहाँ पे google play से connect किया and यहाँ पे मेरे को खुछ awards मिले वो मैंने claim किये and अभी अपने लोग थोड़े से daily missions complete करते है okay यह बुड़ा दुबारे से आगी है fight करने के लिए लगता है यह भी अपने जो मजूंका सोरस्ता उनको evolve करके लाया है तो चलो यार चलते हैं और देखते हैं इसने क्या क्या यहाँ पे काम किया है okay मेरे पास तीन डाइनोज हैं तो हम लोग ऐसे करते हैं एक ट्राइक को लेके चलेंगे and एक ट्रॉपगेंडस बट इस बार यह अलिंको लेके आया मजूंका सोरस क्यों नहीं लेके आया लगता है उसका मजूंका सोरस था न वो उसकी health कम होगा उसको regen करने में time लगेगा and इसलिए जो अपना यह मजूंका सोरस नहीं लेके है तो चले एक और fight ट्राइक वर्सिस अलिंको आ but I think ट्राइक अपना easily मार देगा उसको तो यहां पर पहला attack मैं attack दे रहा हूं डारेक 38 का damage and यह attack दिया वैसे guys इसमें दो attack है and यह कितने देता अपने को भाई दोनों इसने block कर दिया तो मैं एक एक क्या करें सबसे पहले ऐसे करता हूं एक block करता हूं एक hold करूंगा देखो इसका नुक्सान हों कि इसने दो hold किया हुए थे अभी इसके पास कम से कम तीन attacks है देखते हैं क्या मरेगा भाई इसने एक attack मारा एक मेरा block तो मैं बज़ी है और अभी अपने परस लगबख चार attacks है तो मैं चारो के चारो अटेक्स मार दूँगा यह जो है ना खतम ले भी यह निकल गेट आउट प्रॉमेर तो ओके गाईस यहां पर हम लोगों ने इसको मारा बिचार है यार यह बुद्धा जो है ना दुबारा fight हार गिया बुद्धा दुबारा fight हार गिया Congratulations you have received something DNS यहां पर LM को भी unlock हुआ इसको भी हम लोग फटाबट से hatch करें अरे यार आपी hatchet area जो है ना वो चल रहा है already busy है अभी मैंने इनको unlock नहीं किया है वो हम लोग बाद में करेंगे तो अभी यार अपने को थोड़ा सा wait करना पड़ेगा तो यहां पर मैंने missions complete कर रहता मैंने को थोड़ा सा foods वगेरा मिले ओके तो मुझे अपना मजुंका सोरस को लगबख 5 level कर करना है तो चलो गाइस फटावट से चलते है अएंड मजुंका सोरस को जो है ना सबसे पेले हम लोग level up करेंगे तो भाई अभी अपने को अपना मजुंका सोरस से हो वो around 5 level करना है तो करते हैं यार फटावट से इसको लोग फीड अफ कराएंगे और जल्दी से जो यह नहीं यह पांच लेवल को जाएगा चल बैटाई दुबार खा ओके यहाँ पे अपना मजुंका सोरस ज्यो वो लगबख पांच लेवल को हो चुका है और अपने को क्या करना है लगता है इसको भी हम लोग फाइट में चल लेंगे दुबार से मिसंस कंप्लीट तो मैं कोईंस कलेक्ट करता हूं लेस्ट को गाइज अभी अपन को और क्या करना है अरे गाइज अपना लेवल तीन हो चुका है यहाँ पे मेरे को कॉंसर आइनो मिला चलो चेक आउट करता हूं इसको उपन करके मिस्ट्री ओके 800 गोल्ड कोईन फूड मिला चार हजार यूव अन लोयल्टी पॉइंट्स टैप टू कलेक्ट चलो कलते हैं फटावट से कलेक्ट इसको लोयल्टी पॉइंट्स ओके यह नहीं चाहिए अपने को वी हाइपी है हम लोग सस्ते में काम निप्टा लेंगे मिसंस एक्सपी नट ओनली तो वी प्रोड्यूस डाइनो बट भी आलसो इस्टैबलेस बिल्डिंग अन डेकोरेशन तो इनेंस दा पार्क विज्वल एपील ओके सबसे पहले तो गाइस में को यहाँ पर एस यू ओपिस प्लेस करना है इसका क्या यूज है डेफिनिटली बाद में पता चल जाएग अपने को तो इसको हम लोग यहाँ पर प्लेस करते हैं लगबग पच्छिस सो डॉलर्स तो ठीक है ऐसे करते है डाइनोस के बगल मे तो चल रहा है वैसे इसको लवल अप करने के लिए अराउंड अपने को पांच लवल चाहिए तो टाइम पर अभी करेंगे अपने लोग इसको अप्ग्रेड वैसे में को यहाँ पर एक बैटल आया है तो चलो यार फटावट सम लोग बैटल करके आते हैं और देखते हैं वहाँ पर क्या-क्या डाइनोज आएंगे यहाँ पर यार मेरे ट्राइक तो जखमी है तो चलो यार मैंने इसको फ्री में हील अप कर लिया है और इस बारी में लेके जाने वाला हूं ट्राइक, बजूंकरसोरस और अलिम्क्वा को अखे, लेस्ट को आई यह कौन सा है यह कौन सा डाइनो से है लिम्नोसिस जो भी होगा गाईस माइन मत करना भाई डाइनो के नाम इतने गंदे गंदे होते है ना प्रोनेंस करने में खापी ज़दा प्रॉब्लम होता है ओके यहाँ पे गाईस मैंको तीन अटेक है पहला मै अटेक मार दिये मैंने तीनो यह जाएगा 101% निकल भाई यहाँ पे से गटा होते है तो अभी गाईस मेरे पास यहाँ पर अटेक नहीं है और मैंने इसका नोडिस नहीं किया इसने कितने अटेक मारे में गो वोके इसने होल्ड करें आई मीन दोःक करी होल्ड किया है एट क क्या करें, तीनों मार दें, लगता तो नहीं है, तीनों मारूंगा या बचे का, लेट्स गो, एक होल्ड किया है, मैंने तीन अटेक मारें, ठीक है, तीनों मार तो मर जाता, बट एक होल्ड करना भी जरूरी था, भाई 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 गया, नहीं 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 बच किया या इसने ती दो अटेक्स मारे बाकि इसके होल्ड होंगे मेरी ख्याल से चलो चलते हैं दो और एक होल्ड बैटा निकल यहां पर सब बाहर तो भाई यह भी गया आगी काफी ज़्यदा मज़ा आएगा जहां पर हम लोग ओलाइन बैटल्स लड़ेंगे और वो काफी ज़्यदा डिंजरस होंगे बट हम लोग ओलाइन बैटल्स में कम अपन लोग जोए न अपने डाइनोस में इन्वेस्टमेंट जादे करेंगे क्योंकि अपने को डाइनोस पार्क बनाना है और उससाब से हम लोग बैटल्स पगेरा भी करते रहेंगे तो अभी गाइस अपने पार्क एक ट्राइक है मजूंकस और अपने को अपने पार्क में काफी और डाइनोस पी रखने है तो वो करेंगे लेवल अप करें इसका मुझे नहीं लगता अभी लेवल अप करना सही रहेगा लेवल अप हम लोग बाद में करेंगे तो चलो यार आज की वीडियो के लिए बस इतना ही मिलता हूं मैं आपसे